Hello and welcome guys, a very very warm welcome everyone. आप सबका स्वागत है current affairs explained by Kush Pandey में और आप सबका स्वागत है हमारे आज के daily current affairs एनालिसिस में। चलिए शुरू करते हैं आज के डिस्कशन को। हमारे डिस्कशन में हमारा फोकस रहता है current affairs को आसान करना। उसके लिए हम माइंड मैप्स का सहारा लेते हैं और साथ ही साथ जहाँ जहाँ पर भी मैप्स रिक्वायर्ड है वहाँ पर मैप की स्टडी भी आपके साथ यहाँ पर करते हैं। इसके अलावा हम आपके साथ एमसीक्यूज़ भी कराते हैं और डेली बेसिस पर कुछ क्वेश्चंस का, कुछ current affairs का रिविजन भी आपके साथ यहाँ पर करते हैं। सबसे पहले आइए आते हैं कल के हमारे होमवर्क पे। कल हमने आपसे पाँच क्वेश्चन पूछे थे। पहला क्वेश्चन था, कौन सा सिटी है जिसने होस्ट किया है UK India defence and military technology cooperation workshop? उसका आंसर आपका लंदन है। लंदन की एक ऑर्गेनाइजेशन है, इंडिया की ऑर्गेनाइजेशन, उन्होंने मिलकर लंदन में ये वर्कशॉप जो है उसको किया है। नेक्स्ट सवाल है, कौन सा वो संस्थान है, कौन सा इंस्टीट्यूशन है जिसने रिलीज़ किया है guideline for livestock telemedicine in India? तो उसका आंसर नीति आयोग है। बेसिकली लाइव स्टॉक मतलब जो आपके हमारे जानवर हैं, ख़ास तौर पे जो पोल्ट्री पाए जाते हैं, uh, कैसे उनके इलाज के लिए हम टेलीफोन के ज़रिए एक कंसल्टेशन कर पाएँ डॉक्टर से, उसको लेकर ये एक जो एक टेलीमेडिसिन जो एक है उसको शुरू किया गया है। फिर भारत में वो कौन सा इंस्टीट्यूशन है जो रिलीज़ करता है डिजिटल पेमेंट इंडेक्स? जब कभी हम पेमेंट्स की बात करेंगे, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस की बात करेंगे, फिस्कल ट्रांजैक्शन, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस की बात करेंगे, तो उस समय हम आरबीआई का नाम लेंगे। तो जाहिर सी बात है आरबीआई का नाम होता है। बेसिकली ये एक इंडेक्स है जो बताता है कि भारत के अंदर हर क्वार्टर में कितना पेनिट्रेशन डिजिटल इंस्ट्रूमेंट्स का, जिसमें यूपीआई आ गया, आधार एनेबल्ड पेमेंट सिस्टम आ गया, कितना पेनिट्रेशन उसका हो चुका है, उसको वो दर्शाता है। Which country grants stapled visas to Indian nationals from Arunachal Pradesh and Jammu Kashmir? तो इसका आंसर चाइना है। देखो यार, स्टेपल्ड वीज़ा कोई वीज़ा नहीं है। स्टेपल्ड वीज़ा क्या है कि जो आपका पासपोर्ट है उस पर एक पेपर हमने स्टेपल कर दिया है और आपको बोल दिया कि आपको वीज़ा मिल गया उस एरिया का। अगर आपको नहीं पता, मैं आज डिस्कस भी करूंगा डिटेल में। 28 से 30 अगस्त के बीच चाइना ने फिर से एक वही गंदी हरकत उसकी, उसने फिर से एक मैप जारी किया है जो उसकी मिनिस्ट्री ऑफ नेचुरल रिसोर्स ने जारी किया है, जिसमें इंडिया के जो हिस्से हैं अक्साई चिन और अरुणाचल प्रदेश, उसको अपना हिस्सा उसने वहाँ पर दिखाया है। उसने ताइवान को भी दिखाया, कई और देशों को भी दिखाया, लेकिन इंडिया के इन हिस्सों को फिर से उसने दिखाया है। तो ये स्टेबल वीज़ा को लेकर इंडिया ने क्लियर किया है कि ये सब बकवास है, ढकोसलेबाजी है, इसको आप इग्नोर कर सकते हैं। फिर आता है नेक्स्ट सवाल, Samuel Peralta is a physicist and an art enthusiast from which country? तो इसका आंसर है आपका कनाडा। सैमुअल पेराल्टा जो है बहुत ही uh, अतरंगी इंसान है। दुनिया के जो अलग अलग आर्टिस्टिक मास्टरपीसेस हैं, चाहे वो लास्ट सपर हो, चाहे वो वो मोनालिसा हो, उनको वो स्पेस में, इनफैक्ट उनको वो मून के लूनर सरफेस पर उसका जो डिजिटल कॉपी है उसको वहाँ पर ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, उसको वहाँ पर वो ट्रांसपोर्ट करना चाहते हैं। तो उस वजह से सैमुअल परेल्ता जो है वो अभी फ़िलहाल न्यूज़ में बने हैं। अब आते हैं हमारे रिविजन पर, अब आते हैं क्वेश्चंस पे। Question number one, Uh, who of the following has released a comic book developed by NCERT and UNESCO जिसका नाम है लेट्स मूव फॉरवर्ड? उसका आंसर है धर्मेंद्र प्रधान, भारत के एजुकेशन मिनिस्टर हैं, स्किल डेवलपमेंट मिनिस्टर हैं, उन्होंने इस बुक को रिलीज़ किया है। अगर बाकी ऑप्शंस की बात करें तो जो अनाउंसमेंट किया गया था जिसमें दो सौ रुपये का सब्सिडी दिया गया है ऑन ऑल एलपीजी सिलेंडर्स, वो घोषणा की थी अनुराग सिंह ठाकुर ने। इसके अलावा प्रहलाद जोशी ने घोषणा की थी कि इंडिया में एक डिजिटल फ्रॉड पोर्टल बनने वाला है। उन्होंने इनफैक्ट कहा था कि इंडिया में जो फ्रॉड्स की संख्या है उसे कम करने के लिए बैंक्स सोच रहे हैं कि वो एक डिजिटल फ्रॉड्स पोर्टल को लॉन्च करें। फिर अमित शाह जी की बात करें तो अभी हाल ही में वेस्टर्न जोनल काउंसिल की मीटिंग हुई है। उस मीटिंग को भारत के जो होम मिनिस्टर हैं, भारत के जो मिनिस्टर ऑफ कोऑपरेशन हैं, उन्होंने इस मीटिंग को आपका लीड किया। और आखिरी में जितेंद्र सिंह हैं, ये भारत के minister of state for space communications हैं। इन्होंने कहा है कि इंडियन इकोनॉमी 2040 तक, अगर हम कंजर्वेटिव बात भी करें तो 2040 तक जो इंडियन स्पेस इकोनॉमी है वो 40 बिलियन डॉलर्स वर्थ का हो जाएगा। ये स्टेटमेंट इन्होंने अभी कुछ टाइम पहले ये स्टेटमेंट जितेंद्र सिंह साहब ने जो है वो दिया है, तो उस वजह से ये आपके न्यूज़ में बने हुए हैं। Which of the following companies has launched the world's first ever hundred percent ethanol run flex fuel car? मैंने कल डिस्कस किया था। आंसर यहाँ पर है ऑप्शन बी टोयोटा। टोयोटा की गाड़ी है, इसका नाम है हाई क्रॉस और ये दुनिया की पहली hundred percent ethanol run flex fuel car है। बाकी ऑप्शंस की बात करें तो फैक्सकॉन के जो फाउंडर थे गाओ, उन्होंने कहा है कि he wants to participate, he wants to run for the Taiwanese presidentship. वो ताइवान के अगले राष्ट्रपति चुनाव में हिस्सा लेने वाले हैं, इसकी घोषणा उन्होंने की है। इसके अलावा एप्पल एप्पल ने सरप्राइजिंगली सपोर्ट किया है the right to repair law. Right to repair एक लेजिस्लेशन है, एक मूवमेंट है जिसमें जो कंज्यूमर्स हैं उनको लेकर मूवमेंट है, जहां पर अगर आपके पास कोई इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट है तो एक समय तक या उस इक्विपमेंट का रिपेयर करने का राइट मेरे पास होना चाहिए, मैं कहीं भी उसको रिपेयर करा सकता हूँ। वो कंपनी जहाँ जिसने उसे उसे सेल किया है वो ये नहीं कह सकती मेरे को कि आपने कहीं और रिपेयर कराया है तो इसकी वारंटी या इसको हम इसको अब हम रिप्लेस या रिपेयर नहीं कर सकते। तो Apple for the longest time has been the flag bearer of its protest against right to repair, लेकिन सरप्राइजिंगली उस राइट टू रिपेयर जो उसका एक जो एक मूवमेंट है उसको अब सपोर्ट किया है। बाकी एवरग्रैंड की बात करें तो ये एक कंपनी है, एक कॉन्ग्लोमरेट है जो रियल एस्टेट में है, कई और सेक्टर्स में चाइना में। स्पेसिफिकली अगर बात करें रियल एस्टेट की तो ये बहुत बड़े नुकसान में है।
चाइना में जो रिसेशन के चांसेस है उसमें इस कंपनी और ऐसी कंपनी का बहुत बड़ा हाथ है, लेकिन इसके जो लॉसेज हैं उसमें भारी कमी पिछले क्वार्टर में देखी गई है। इस वजह से Evergrande from China is in the news. Uh, which country has released a list of 10 medical drugs for negotiation, leading savings of $16 billion for the federal government? USA, Egypt, Greece, New Zealand या फिर स्पेन। तो इसका आंसर है option number A, that is the USA. USA इसका सही जवाब है, जिससे कि जो उसका एक, उसका एक बिल बनता है इन ड्रग्स को परचेज करने का और, और एल्डरली को सेल करने का, वो बिल कम बनेगा और इन्फ्लेशन जो है उस देश में यूएसए में कम हो जाएगा और आगे चलकर वो पैसा क्लाइमेट एक्शन पर वो इस्तेमाल कर पाएगा। बाकी ऑप्शंस की बात करें तो इजिप्ट का कैपिटल है कायरो और कायरो में शुरू हुई है आपकी एक्सरसाइज ब्राइट स्टार, जिसमें इंडिया के अलावा कई और देशों ने पार्टिसिपेट किया है, जिसमें ग्रीस भी है, जिसमें कतर भी है, सऊदी अरेबिया भी है, यूएसए भी है। अब अगर हम ग्रीस की बात करें तो ग्रीस और इंडिया इन्होंने अपने रिश्तों को बेहतर किया है। Now Greece and India they together are termed as strategic partners, और ये उन्होंने घोषणा अभी कुछ दिन पहले, इनफैक्ट भारत के जो जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो ग्रीस गए थे और उनसे पहले इंदिरा गांधी ग्रीस गई थी करीब 40 साल पहले, और उसके बाद वो ग्रीस गए थे। वहाँ पर वहाँ का जो राष्ट्रीय सम्मान है वो भी मोदी जी को दिया गया। तो वहीं पर स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स बने। इनफैक्ट जो भारत के कॉमर्स मिनिस्टर हैं उन्होंने इसकी घोषणा भी दोस्तों की है। इसके अलावा न्यूजीलैंड की बात करें तो न्यूजीलैंड इंडिया ने जो एक सिविल एविएशन को लेकर अग्रीमेंट किया है, ठीक है, और ये agreement ministry of civil aviation दोनों देशों के बीच किया गया है। इसके अलावा स्पेन की बात करें तो स्पेन फुटबॉल की वजह से कंट्रोवर्सी में है, बिकॉज स्पेन के जो फुटबॉल के प्रेसिडेंट थे अब वो वो हट चुके हैं, 90 डेज़ का उन पर बैन है। उनको बैन कर दिया फीफा ने बिकॉज उन्होंने लिप पर किस किया था एक स्पेनिश फुटबॉल प्लेयर को आफ्टर द मैच, और उसको लेकर उन पर वो बैन लगाया गया। तो स्पेन उस वजह से आपका न्यूज़ में है। Pragyan rover has not confirm, बात समझिएगा ध्यान से, उसने इनमें से किस एलिमेंट को, इनमें से किस चीज़ को कंफर्म नहीं किया है कि उसके ट्रेसेस हमने मून पर पाए हैं। हाइड्रोजन, सल्फर, आयरन, ऑक्सीजन या फिर आपका क्रोमियम। तो इसका आंसर है दोस्तों option A, that is hydrogen. Sulphur भी मिला है, मैंने आपको बताया था लिप्स एक्सपेरिमेंट याद होगा आपको, जहां जो स्पेक्ट्रोस्कोप है उसने इनको ट्रैक किया है। साउथ पोल ऑफ मून के पास उनको मिला है, उसमें सल्फर भी है, आयरन भी है, ऑक्सीजन भी है, क्रोमियम भी है, सब पाया गया है। और जैसे मैंने आपको बताई थी थ्योरी कि मोल्टन आइस अगर हमें मिल जाती है या मोल्टन आइस का हमें फॉर्मूला वहाँ मिल जाता है कि वहाँ पर ऑक्सीजन भी हो जाए, वहाँ पर हाइड्रोजन भी हो जाए, तो एक तरफ तो ऑक्सीजन है जिससे कि लिविंग वहाँ पर पॉसिबल है, और हाइड्रोजन अगर वहाँ मिल जाएगा तो एनर्जी एनर्जी जनरेशन वहाँ पर पॉसिबल हो जाएगा, जिससे वहाँ पर जो लोग रहेंगे वहाँ पर कॉलोनीज़ हम बना सकते हैं, जो कि एक मिशन भी है कई देशों का, अभी फ़िलहाल इंडिया का नहीं है, लेकिन हाँ इंडिया का ये जो मिशन है इससे ये सारी फाइंडिंग्स लगातार अब सामने आ रही हैं। टेक्निकली बात करें तो अभी चंद्रयान थ्री के पास दस दिन और बचे हैं। वैसे तो फोर्टीन डेज़ का उसका मिशन था और आ, तो अब टेक्निकली टेन अर्थ डेज वहाँ पर बचे हैं। इनफैक्ट वो वन मून डे वहाँ पर रहने वाला है और वन मून डे जो होता है वो करीब फोर्टीन डेज़ का होता है। तो चार दिन ऑलरेडी हो चुके हैं, अगर आपको याद होगा तेईस अगस्त, चार दिन ज़्यादा इनफैक्ट होने वाले हैं। तो दस दिन से कम का समय बचा हुआ है चंद्रयान थ्री को वहाँ पर और स्टडी करने के लिए, इन सिटू एक्सपेरिमेंट्स करने के लिए। उसके तीन अहम मकसद थे। पहला लॉन्च होना, ऑब्वियस सी बात है। दूसरा सॉफ्ट लैंडिंग करना, लैंड होना वहाँ पर, और तीसरा इन सिटू एक्सपेरिमेंट्स। और ऐसा करने वाला इंडिया दुनिया का पहला देश है जो south pole of the moon पर इन सिटू एक्सपेरिमेंट्स, वहाँ पर जाकर एक्सपेरिमेंट जो है उसको कर रहा है। Uh, which of the following bank has launched an Aadhaar based enrollment for social security uh, schemes? Well, इसका आंसर है ऑप्शन डी एस बी आई। मैंने कल बताया था आपको, जो कस्टमर सर्विस पॉइंट्स हैं वहाँ पर जो अलग अलग योजनाएं हैं, जनधन योजना, सुरक्षा बीमा योजना, उन योजनाओं का बेनिफिट, उनका एनरोलमेंट आधार कार्ड के बेस पर अपने अकाउंट से लिंक करके आप कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक्सिस बैंक जो है उसने इन्फिनिटी सेविंग्स अकाउंट लॉन्च किया है, अगर मैंने अगर आपने कल का वीडियो देखा होगा। दूसरा I D F C first bank आने वाले तीन साल जो है उनके लिए दोस्तों वो बी सी आई मैचेस का टाइटल स्पॉन्सर है। फिर सारस्वत बैंक है जो कि जिसने एल आई सी के साथ टाई अप किया है फॉर बैंक अश्योरेंस, एल आई सी के इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स वो सेल करेगा। येस बैंक की बात करें तो इसने जैगल के साथ कोलैबोरेट किया है और इनके साथ मिलकर एक कॉर्पोरेट कार्ड जो है वो ये जैगल के साथ मिलकर येस बैंक आपका जारी करने वाला है। अब आते हैं हमारे आज की खबरों पे। सबसे पहले चलते हैं नेशनल Current Affairs पर। उम्मीद कर रहा हूँ आपको यहाँ तक वीडियो का हर एक पार्ट समझ में आ गया होगा। दो स्टेटमेंट्स हैं, एक ऑपोजिशन से और एक रूलिंग गवर्नमेंट से। जो ऑपोजिशन से स्टेटमेंट आया है वो आया है राहुल गांधी जी से। उनका स्टेटमेंट है PM Modi should speak on Chinese transgression. China का जो हस्तक्षेप है, चाइना की जो ये गंदी करतूत है कि वो मैप पे दिखा रहा है, या फिर आ, इनका मानना, राहुल गांधी जी का मानना है कि लद्दाख जाके देखो, वहाँ पर लोग कह रहे हैं कि उसका उसका काफ़ी एरिया चाइना ने अपने कंट्रोल में ले लिया। इनफैक्ट जो पैंगोंग सो लेक है, जो पैंगोंग लेक है, उसका काफ़ी हिस्सा उसके पास और आ चुका है। तो उसको लेकर उन्होंने यहाँ पर एक कटाक्ष किया है। दूसरा, भारत के जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं, भारत के जो ई एम हैं, उन्होंने कहा है कि चाइना का ये सो कॉल्ड जो आपका स्टैंडर्ड मैप है जिसमें अरुणाचल प्रदेश को और और अक्साई चिन को अपना हिस्सा मान रहा है, वो उनकी गंदी आदत है, वो उसको सीरियस लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। उसके अलावा दोस्तों भारत में टेक्निकल टेक्सटाइल्स को इम्प्रूव करने के, टेक्निकल टेक्सटाइल्स को के मार्केट को, मार्केट में अपना रेवेन्यू इंक्रीज़ करने के लिए एक 50 लाख का सब्सिडी प्रोवाइड किया जाएगा उन कंपनीज़ को जो इन टेक्सटाइल, जो टेक्निकल टेक्सटाइल्स को प्रोड्यूस इंडिया में करेंगी। इसके अलावा एक दिन पुरानी खबर है लेकिन इंपॉर्टेंट है, चार एम्बेसडर्स, चार एनवॉयज अलग अलग देशों के, उनका जो एक उनका जो एक क्रेडेंशियल है उसको एक्सेप्ट किया है प्रेसिडेंट ने, और अब फॉर्मली वो जो एम्बेसडर्स हैं वो इंडिया में उन कंट्रीज़ के रिप्रेजेंटेटिव्स के तौर पे काम कर पाएंगे। साथ ही साथ दादी प्रकाश मणि जो कि एक समय पे she was the founder, she was the the head of Brahma Kumaris, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी एनजीओ है विमेन लेड, उनकी उनकी मेमोरी में एक स्टैम्प जारी किया गया। तो ये नेशनल Current Affairs हमारी अच्छी हैं। सबसे पहले आइए आते हैं उस खबर पे जो राहुल गांधी जी ने कहा है और जो सुब्रमण्यम जयशंकर ने कहा है। तो the map is a very serious issue, but they have already taken land, उनका इनका मानना है लैंड और ले चुके हैं, और prime minister should speak about it. उसी इशू पर सुब्रमण्यम जयशंकर ने कहा है, जो कि बहुत ही अंग्रेजी वर्ड है, he is very he is very he has the gift of gab, मतलब बहुत अच्छे से अपनी बात रख पाते हैं, आर्टिकुलेट है। उन्होंने कहा है कि एक गंदी आदत है चाइना की of releasing such maps and China merely including the other countries territory does not mean कि वो इनका हिस्सा हो चुका है। यहाँ पर एक डेटा पढ़ लीजिएगा, 18 कंट्रीज़ के साथ चाइना चाइना के डिस्प्यूट है, अट्ठारह देशों के साथ, इसमें ताइवान है, इंडिया, कई सारे देश हैं। इनफैक्ट इंडिया का डिस्प्यूट के अलावा साउथ चाइना सी के आसपास भी करीब छः कंट्री डिस्प्यूट है। तो ये चाइना करता रहता है, ये स्टेटमेंट भी यहाँ पर उन्होंने दिया है। तो आइए ज़रा एक बार देख लेते हैं बहुत ही जल्दी कि ये पूरा मामला है क्या। चाइनीज़ गवर्नमेंट ने 28-29 अगस्त को उन्होंने एक मैप जारी किया था under the under the 2023 edition of standard map of India. इसको वहाँ का जो मिनिस्ट्री है ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज उन्होंने जारी किया था। उन्होंने स्टेटमेंट में कहा था कि ये हमारा स्टैंडर्ड मैप है और उस मैप में इंडिया के अगर हम पर्सपेक्टिव की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश और अक्साई चिन, इन दो हिस्सों को उसने अपना हिस्सा माना था। इसके अलावा ताइवान को भी उसने अपना हिस्सा माना था और उसको भी चाइना टेरिटरी ने अपने मैप के अंदर दिया था। ये मैप आपके सामने है और जिसमें उसने पूरा हिस्सा अपना माना, जिसमें इंडिया के भी हिस्से उसने यहाँ पर जो है वो आपके काउंट किए हैं। अब अगर हम बात करें डिस्प्यूट की, जो सो कॉल्ड डिस्प्यूट है फ्रॉम द चाइनीज साइड, हमारे हिसाब से क्लियर है भी हमारा लैंड क्या है। तो उसमें दो बड़े कंटेंशियस, इनफैक्ट तीन बड़े कंटेंशियस एरियाज हैं। एक तो है आपका अक्साई चीन जो अभी चाइनीज़ कंट्रोल में है, एक एरिया है आपका गलवान वैली के पास सिक्किम में, ये एरिया काफ़ी क्रिटिकल है। इसी एरिया में एक बहुत ही इसी एरिया में क्लैश हुआ था इंडिया चाइना का, और अगर ये एरिया चाइना के पास आता है तो जो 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 कॉरिडोर है हमारा, जो चिकन्स नेस्ट है, जिससे कि असम और बाकी north eastern states rest of India से जुड़ते हैं, उस पर डायरेक्ट कंट्रोल चाइना का हो जाएगा। और फिर आपका आता है अरुणाचल प्रदेश को, जो पूरे ही चाइना अपना मानता है। आ, मुद्दा है 1962 का, जब आ, इंडिया चाइना चाइना वॉर हुई थी, आ, जिस वॉर में चाइना जीता था और उसने तिब्बत को अक्वायर किया था। तिब्बत भी हमारा हिस्सा है। और उसने ये भी कहा था आने वाले सालों में कि जो अरुणाचल प्रदेश है उसको हम साउथ तिब्बत के तौर पे मानते हैं और वो तिब्बत का ही आपका एक हिस्सा है। तो इसको लेकर उसने ये नया मैप जो है वो आपका जारी किया है। वैसे तो 1996 में एक सीज़ फायर हुआ था, एक अग्रीमेंट हुआ था, जिसके बाद कोई बड़े क्लैश नहीं हुए हैं, लेकिन 2020 और 2021।
में दो क्लैशेस हम ऑलरेडी अलग अलग फ्रंट्स पर देख चुके हैं। पिछले कुछ पिछले कुछ समय से लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो कि यहाँ पर पड़ती है, जिसे हम कहते हैं मैकमोहन लाइन या एलएसी, उसको लेकर डिबेट्स आपके चल रहे हैं, उसको लेकर डिस्कशन चल रहे हैं, लेकिन ये एक नया उसने करतूत यहाँ पर सामने पेश किया है। अगर हम चाइना की बात करें, चाइना ने ऐसा क्यों किया? बिकॉज जी ट्वेंटी की कुछ मीटिंग्स को इंडिया ने, हम हमने अरुणाचल प्रदेश में किया था। ये एक रीज़न हो सकता है चाइना का इस मैप को जारी करने का। इनफैक्ट ये बड़ा अटपटा सा है बिकॉज जो ट्रेड होता है ना दो देशों के बीच, उसमें हमेशा पिछले पाँच से छः सालों में टॉप टू कंट्रीज़ में इंडिया चाइना का ट्रेड रहता है। मतलब इंडिया काफ़ी हद तक बहुत चीज़ें इंपोर्ट करता है। इनफैक्ट चाइना के लिए एक बहुत बड़ा मार्केट इंडिया है, तो ऐसा करना उनके लिए अच्छी बात नहीं है। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। जैसे मैंने आपको बताया, चार देशों के एनवॉयज हैं, उनके क्रेडेंशियल्स को एक्सेप्ट किया है माननीय महामहिम प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी ने। उन देशों के नाम है Estonia, Ukraine, Burkina Faso and Norway. इन देशों का उन्होंने जो है वो एक्सेप्ट किया है। अब अगर हम एक बार ज़रा इनका कैपिटल करेंसीज याद कर लेते जल्दी से जल्दी। पहला है आपका एस्टोनिया, कैपिटल है तालिन, करेंसी है यूरो। फिर है यूक्रेन, कैपिटल है कीव, करेंसी है विर्निया। बर्किना फासो अफ्रीकन कंट्री है, उगादुगु कैपिटल है और वेस्ट अफ्रीकन से फ्रैंक करेंसी है। और नॉर्वे का ओस्लो और क्रोन वहाँ की करेंसी है। अब इनमें से एक कंट्री मैंने ली है क्योंकि जनरली इस कंट्री को लेकर लोग हिचकते हैं डिस्कस करने से, और कंट्री का नाम है आपका बर्किना फासो। जैसे मैंने पहले बताया, एक अफ्रीकन देश है और ये एक संपूर्णतः कंप्लीटली एक लैंड लॉक्ड कंट्री है। इसके एक साइड आपका पड़ता है माली, जिसका कैपिटल है बमाको, करेंसी है वेस्ट अफ्रीकन सीएफए फ्रैंक। एक साइड आइवरी कोस्ट है, कैपिटल है युमुसुक्रो और करेंसी वेस्ट अफ्रीकन सीएफए फ्रैंक। एक साइड आपका टोगो है, कैपिटल है लोम, करेंसी है वेस्ट अफ्रीकन सीएफए फ्रैंक। फिर घाना है, घाना का कैपिटल है Accra, A double C R A, that is A double C R A Accra, और करेंसी यहाँ की घाना की आपकी जो है that is cedi, C E D I. फिर आपका आता है, चलिए बेनिन आप पढ़ लीजिएगा। बेनिन मैंने जानबूझ के यहाँ पर छोड़ा हुआ है ताकि ये कम से कम आप पढ़ तो लो। फिर आता है नाइजीरिया, अबूजा कैपिटल है, करेंसी नायरा है। नाइजर कैपिटल नियामे है, करेंसी आपकी वेस्ट अफ्रीकन सीएफए फ्रैंक है। लेकिन बर्किना फासो को हम कॉटन फाइव कंट्रीज का हिस्सा मानते हैं, जहां पर कॉटन बहुत होता है। इनफैक्ट इंडिया लीडर है, वन ऑफ लीडर्स है कॉटन में, लेकिन इन कंट्रीज का भी एक बहुत बड़ा रोल होता है कॉटन प्रोड्यूस करने में। In fact world cotton day को सेलिब्रेट करने में, जो कि सात अक्टूबर को पड़ता है, उसको सेलिब्रेट करने में इन कंट्रीज बर्किना फासो, चाड जैसी कंट्रीज ने एक बहुत बड़ा रोल जो है वो प्ले किया था। तो उस वजह से कंट्री इंपॉर्टेंट बन जाती है। नेक्स्ट पे आते हैं। England has become the world's first country जहां पर एक सेवन मिनट कैंसर ट्रीटमेंट वैक्सीन बनाई गई है।
जनरली कैंसर्स को लेकर दुनिया भर में जब कभी कीमोथेरेपी होता है तो एक ड्रिप चढ़ाई जाती है, जो आपके वेन्स पे लगता है तो एक ड्रिप चढ़ाई जाती है जिसमें करीब थर्टी सिक्सटी मिनट्स का टाइम लगता है। लेकिन उसको उसको बहुत कम करके अब एक वैक्सीन बनाई गई है जो सात मिनट में वही काम कर पाएगी और ऐसा करने वाला इंग्लैंड दुनिया का पहला देश बना है। दूसरा दोस्तों, ये तारीख याद रखिएगा, ये तारीख जब आएगी डिस्कस करूंगा उसको, तारीख है फोर्टीन्थ अक्टूबर, अब से करीब 45 डेज बाद फोर्टीन्थ अक्टूबर को ऑस्ट्रेलिया में एक रेफरेंडम होगा, एक जनमत संग्रह होगा, जहां पर येस या नो में जवाब देना है कि क्या जो ऑस्ट्रेलिया के नेटिव लोग हैं, जिन्हें हम अबोरिजिनल कहते हैं, जिन्हें हम टोरे आइलैंड आइलैंडर्स कहते हैं, क्या उनको अधिकार दिया जाए संविधान में कि वो अपनी चीज़ों को रख सके पार्लियामेंट में। उस अधिकार को लेकर वहाँ पर रेफरेंडम होना है। रेफरेंडम क्या है डिटेल्स क्या आगे बताएंगे, लेकिन वो फोर्टीन अक्टूबर को आपका होगा। दूसरा, इंडिया ने, मैंने कल बताया था आपको कि इंडिया ने जो बासमती राइस है उसका जो प्राइस अगर ट्वेल्व हंड्रेड डॉलर्स पर टन अगर इससे कम है तो उसका एक्सपोर्ट अलाउ नहीं किया था, उस पर बैन लगाया था। लेकिन स्पेसिफिकली सिंगापुर के लिए उसका एक्सेप्शन इंडिया ने दोस्तों इस बार किया है। Singapore is the exception in terms of the export of the basmati rice. इसके अलावा दो दिन पुरानी एक हेडलाइन है लेकिन इंपॉर्टेंट है। uh, देखो, अफ्रीका एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जो सबसे पुअर है और डेवलपमेंट में सबसे पीछे है। इनफैक्ट माइग्रेशन के मामले में और क्लाइमेट का जो मेनेस है, क्लाइमेट का जो एक बुरा असर है उसके मामले में सबसे आगे है। ठीक है, तो वहाँ के देशों ने आज से एक साल पहले 2022 में एक डिक्लेरेशन को शुरू किया था जिसमें पंद्रह देशों ने अग्रीमेंट किया था और उन पंद्रह देशों ने इस बात को कहा था कि भाई हम क्लाइमेट एक्शन और माइग्रेशन पर काम करना चाहते हैं, माइग्रेशन को रोकना चाहते हैं, उनको अलग अलग कामों में इन्वॉल्व करना चाहते हैं और क्लाइमेट एक्शन पे काम करना चाहते हैं। अब उसी पर्टिकुलर डिक्लेरेशन पे और देशों ने सहमति की। इनफैक्ट अब as of now 48 African countries हैं जिन्होंने ये डिक्लेरेशन को साइन किया है। इसका नाम है आपका K D M K D M E double C, जिसका फुल फॉर्म है Kampala ministerial declaration on migration, environment and climate change. ये अपने तरीके का पहला ऐसा डिक्लेरेशन है जो कि अफ्रीका में पेश किया गया है, ताकि वहाँ पर जो एक बहुत ही बदतर स्थिति है क्लाइमेट एक्शन को लेकर, क्लाइमेट चेंज को लेकर और माइग्रेशन को लेकर, उसको कंट्रोल यहाँ पर हम कर सकें। चलिए वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इस पर्टिकुलर वैक्सीन की। तो दोस्तों आपके सामने है, इस पर्टिकुलर वैक्सीन का नाम है टेसेंट्रिक और इसका एक और नाम है आपका इम्यूनोथेरेपी H L U H L U एटज़ोलीजुमाब ये उसका नाम है। और बेसिकली ये रिप्लेस करेगा जनरल ड्रिप को, जिसमें करीब थर्टी सिक्सटी मिनट लगते थे आपको, और अब इस अप्रूवल के बाद इंजेक्शन के ज़रिए जो कैंसर ट्रीटमेंट है, जो कीमोथेरेपी है, वो अब आपकी हो सकेगी। जैसे मैंने पहले बताया, पहले एक घंटे का समय लगता था, आधे घंटे से एक घंटा, अब सात मिनट में काम हो जाएगा, सात मिनट में वो ट्रीटमेंट ख़त्म हो जाएगा। इस ड्रग का नाम है आपका चेक पॉइंट इनहिबिटर और ये हेल्प करता है कैंसर पेशेंट्स के अंदर इम्यून सिस्टम को बेहतर करने में, उसको फाइंड करने में और उसको बेहतर करने में और कैंसर सेल्स को किल करने में। दुनिया का पहला क्यों है? बिकॉज ऐसे हज़ारों पेशेंट्स हैं जो अब कम समय बिताएंगे हॉस्पिटल में कीमोथेरेपी में, और वो वो विद इन सेवन मिनट्स अपना ट्रीटमेंट जो कीमोथेरेपी का है, जो ड्रिप जो ड्रिप चलती चढ़ती थी, उससे उनका काफ़ी समय बचने वाला है। इसीलिए ये खबर इंपॉर्टेंट बन जाती है, ना सिर्फ इंग्लैंड के लिए बल्कि दुनिया के लिए। यहाँ पर दोस्तों क्योंकि हम current affairs की बात कर रहे हैं तो एक यहाँ पर मेरे को याद आ गया, लंग कैंसर डे अभी हाल ही मनाया गया था और जो जो लंग कैंसर डे है उसे फर्स्ट अगस्त को अभी हाल ही में सेलिब्रेट किया गया था, तो उसका रिलेशन भी इसी पर्टिकुलर हेडलाइन से है। तो इंपॉर्टेंट डेज में सवाल प्रीलिम्स में या फिर आपके अलग अलग एग्जामिनेशंस में आपका आ सकता है। अब आते हैं अच्छे बहुत ही इंटरेस्टिंग मुद्दे पे। आ, बात करते हैं दुनिया के एक ऐसे कॉन्टिनेंट की जो, जो दुनिया का छठा सबसे बड़ा देश भी है और अंटार्कटिका के अलावा ये कॉन्टिनेंट सबसे बाद में इसके बारे में जानकारी मिली। जब हम ऑस्ट्रेलिया की बात करते हैं तो आम तौर पे हम हमारे सामने क्रिकेटर्स के चेहरे आते हैं, चाहे वो स्टीव वॉ हो, चाहे वो आपके माइकल क्लार्क हो, रिकी पॉन्टिंग हो, शेन वॉर्न हो। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि इन सब इन सब का जो एक एक ओरिजिन है वो ऑस्ट्रेलिया का नहीं है, ठीक है। इनफैक्ट अभी एक प्लेयर हैं आपके बोलैंड, वो वो ऑस्ट्रेलिया के नेटिव हैं, उन्हें अबोरिजिनल कहा जाता है। इसके अलावा वहाँ पर कई और ऐसे समुदाय हैं जो ऑस्ट्रेलिया के हैं, तो उन समुदायों के पास अभी अधिकार नहीं है, अभी कंट्रोल नहीं है पार्लियामेंट में, कॉन्स्टिट्यूशन में अपने अधिकार के बारे में नीतियों को चेंज करने का। They they do not have the right to have a say on changing their conditions, on working on their rights. तो उसको लेकर रेफरेंडम आपका चौदह अक्टूबर को होने वाला है और ये ऑस्ट्रेलिया के जो uh, इस समय प्राइम मिनिस्टर हैं एंथनी एल्बनीज, उन्होंने इस बात को अनाउंस किया हुआ है। तो जैसे मैंने पहले कहा, रेफरेंडम आपका होने वाला है और ये पहला रेफरेंडम होगा, पहला जन संग्रह होगा 1999 के बाद।
आ, इस रेफरेंडम में जैसा मैंने पहले बताया एक ऐसा मैकेनिज्म बनाया जाएगा जिससे कॉन्स्टिट्यूशन में जो वहाँ के नेटिव लोग हैं, जैसे कि यूएसए में रेड इंडियंस आए थे पहले, वहाँ पर इंडियंस कहते हैं, इंडिया में कहा जाता है द्रविडियंस यहाँ के नेटिव्स हैं, ये भी एक थ्योरी है। वैसे तो कुछ समय पहले आर्यंस को लेकर भी थ्योरी आई थी कि वो नेटिव यहाँ के, लेकिन हम नेटिव्स की बात करें आमतौर पे तो आप समझ गए होंगे। तो उनको मौका मिले, उनको राइट मिले कि पार्लियामेंट को एडवाइस करें ऑन पॉलिसी जो उनके लाइफ्स को इफेक्ट करती है। देखिए मुद्दा यहाँ पर यह है, और यहाँ पर आपको बता दूँ दो तरह के लोग हैं, एक हैं आपके एबोरिजिनल्स और एक हैं आपके टॉरेंट आइलैंडर्स, और ऐसे कई और समुदाय भी हैं जिन्हें हम नेटिव या एबोरिजिनल्स या वहाँ के नेटिव्स कहते हैं। जब हम ऑस्ट्रेलिया की बात करते हैं तो ऑस्ट्रेलिया में जो ब्रिटिश का रूल है वो आपका शुरू हुआ खास तौर पे 1778 में। इनफैक्ट वो तारीख है 26 जनवरी 1778। इस तारीख को ऑस्ट्रेलियंस जो हैं, जो वो मनाते हैं ऑस्ट्रेलिया डे के तौर पे, लेकिन ये जो अबोरिजिनल्स हैं, ये जो आपके नेटिव्स हैं, ये इसको ऑस्ट्रेलिया इन्वेजन डे के तौर पे मनाते हैं। इसके बाद जब 1850s में यहाँ पर गोल्ड रश आया, मतलब यहाँ पर गोल्ड गोल्ड यहाँ पाया गया, तो कई और देशों के लोग, चाहे वो चाइना के हों, यूएसए के हों, यूरोप के हों, वो लोग भी यहाँ पर आके रहने लगे। तो एक तरह से ऑस्ट्रेलिया जो है, it is a culmination of various originalities, various origins of people, और इसीलिए नेटिव्स का अधिकार मिलना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए इस रेफरेंडम को वहाँ पर फोर्टीन अक्टूबर को लाया जाएगा। अब बात करते हैं कंपाला की दोस्तों, जो मैंने बताया था आपको। तो कंपाला बेसिकली एक डिक्लेरेशन है 48 अफ्रीकन कंट्रीज़ का, जिससे जो एक कॉम्प्लेक्स बैलेंस है, रिलेशनशिप है between human mobility, human migration और क्लाइमेट चेंज, कैसे उसको बैलेंस करें, उसकी फो, उसको फोकस यहाँ पर किया गया है। आ, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है बिकॉज अब तक का अफ्रीका में होने वाला ये पहला और इकलौता ऐसा एक्शन प्लान है जो कि मोबिलिटी पर, माइग्रेशन पर और क्लाइमेट चेंज पर प्रैक्टिकल तौर पे वर्क करने की कोशिश करता है। ऑब्जेक्टिव की बात करें तो तीन ऑब्जेक्टिव्स हैं। पहला, एक फ्रेमवर्क तैयार करना, दूसरा माइग्रेशन को रोकना, डेवलपमेंट को बढ़ाना, और तीसरा इंक्लूसिविटी, हर किसी को, हर पक्ष को, हर क्लैन को, हर ट्राइब को, हर कम्युनिटी को ऐड करके साथ मिलकर अफ्रीका को आगे बढ़ाना। इसके लिए दो संस्थाओं ने इस डिक्लेरेशन को सपोर्ट किया है। पहला है आपका IOM, international organisation for migration, दूसरा है आपका जो क्लाइमेट चेंज का सबसे बड़ा एक फ्रेमवर्क है, सबसे बड़ा एक ऑर्गेनाइजेशन है UNFCCC, United Nations framework on convention on climate change, उसने इस पर्टिकुलर पूरे एंडेवर को सपोर्ट किया है और ये अभी हाल ही में आपका न्यूज़ में था। अब आते हैं हमारे साइंस एंड टेक पे। ये तो पता होगा आपको दोस्तों कि चंद्रयान थ्री चंद्रयान थ्री का जो रोवर है प्रज्ञान, जब तक वो मून पे रहेगा तब तक हर रोज़ हम उसकी खबर की बात करेंगे। इनफैक्ट मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं आदित्य एल वन का वीडियो बनाऊंगा, उसमें समय लग रहा है बिकॉज काफ़ी कंटेंट पढ़ रहा हूँ मैं, और मैं एक ऐसा वीडियो बनाना चाहता हूँ जो आपको पूरी जानकारी प्रोवाइड करे। आपको मोस्ट प्रॉब्ली कल शाम तक वीडियो मिल जाएगा, ये मेरा कमिटमेंट है। चलिए उसकी बात आगे करेंगे, वापस आते हैं प्रज्ञान पे। तो एक खबर आई और ट्वीट किया इसरो ने, स्माइल प्लीज़, और ये ट्वीट किया <laughs> उसने बिकॉज उसने कहा कि प्रज्ञान ने एक फ़ोटो खींची है आ, आ, विक्रम लैंडर की, तो उसने कहा smile please Pragyan rover clicks Chandrayaan three lander Vikram's image. इसके अलावा जो वहाँ पर एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं आपके, चाहे वो चेस्ट का एक्सपेरिमेंट हो रहा हो जो कि टेम्परेचर को चेक कर रहा था, मैंने बताया था आपको कि 70 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर उसने चेक किया है, या फिर इल्सा जो एक और एक्सपेरिमेंट है वो यहाँ पर हो रहा, उनकी पिक्स भी उनकी पिक्स खींची है एक नैवकैम ने जो कि इसी रोवर के अंदर आपका इनबिल्ड है, जिसे बेंगलुरु के इसरो की एक लैब ने आपका बनाया है, तो उस वजह से वो न्यूज़ में है। दूसरा जो पहला एडिशन है of the global AI global India AI 2023, वो इंडिया अक्टूबर में ऑर्गेनाइज करेगा। और जैसे मैंने पहले बताया था आपको क्वेश्चंस में कि जितेंद्र सिंह साहब ने कहा है कि इंडियन इकोनॉमी, स्पेस इकोनॉमी जो है इट विल बी बियॉन्ड, और एक और बियॉन्ड फोर्टी बिलियन डॉलर्स, ये तो अभी का है, लेकिन अगर हम बात करें आर्थर डी लिटिल रिपोर्ट की, ये एक रिपोर्ट आई थी, इस रिपोर्ट की बात करें तो इसमें प्लस फोर्टी हम कर सकते हैं बिकॉज इस रिपोर्ट ने हंड्रेड बिलियन डॉलर्स कहा है, लेकिन हम फोर्टी प्लस फोर्टी कर सकते हैं। तो चंद्रयान थ्री से पहले फोर्टी बिलियन डॉलर्स हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, लेकिन अब वो बढ़कर एट्टी डॉलर हो जाए, बिलियन डॉलर हो जाएगा, जो कि कंजर्वेटिव है बिकॉज इस रिपोर्ट ने हमें इंडियन इकोनॉमी को, स्पेस इकोनॉमी को हंड्रेड बिलियन डॉलर की बताया है बाय ट्वेंटी फोर्टी। ठीक है, एक चीज़ मैं हल्का सा बता दूं आपको, एआई को लेकर डाउट रहता है। एआई का फुल फॉर्म है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। बेसिकली एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कंबाइन करती है कंप्यूटर साइंस को विथ लार्ज डेटाबेस, ठीक है, जिससे कि बहुत ही क्वांटम लेवल पे, बहुत ही बड़े लेवल पर डेटा सॉल्विंग हम कर सकते हैं। एआई के दो हिस्से होते हैं, मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग। मशीन लर्निंग में वो अडेप्ट करता है चीज़ों को, उसको एनेबल करता है, और डीप लर्निंग में बड़े बड़े बिग डेटा को वो एनालाइज करके उनसे वो सोल्यूशंस निकालता है। तो उसको लेकर एआई की बात होती है। चैट जीपीटी इसका एक एग्जाम्पल है जो कि बड़े डेटा से उसको सिंप्लीफाई करके आपको आपका आंसर देता है। तो एआई, ग्लोबल इंडिया एआई जो समिट है वो आपका अक्टूबर में, फर्स्ट समिट जो है ये इंडिया में अक्टूबर में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। अब आते हैं डिफेंस पे।
देखिए उड़ीसा की अगर बात करते हैं तो उड़ीसा में एक बहुत ही बड़ा, बहुत ही एक मशहूर, एक इम्पोर्टेंट वहाँ पर एक आपका एक माउंटेन पीक है जिसका नाम है महेंद्रगिरी, ठीक है। महेंद्रगिरी इनफैक्ट नाम दिया गया है to the seventh and the final project 17A frigate of the Indian Navy. Indian Navy के लिए जो सातवां प्रोजेक्ट 17A के अंडर एक फ्रिगेट बन रहा है, बना है, जो लॉन्च होगा आपका आने वाले समय में, आने वाले दो दिनों के अंदर एक सितंबर को, उसका नाम है आपका Mahendragiri. So the final project 17A frigate name Mahendragiri को लॉन्च करेंगी श्रीमती डॉक्टर सुदेश धनखड़, जो वाइफ हैं ऑनरेबल वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ की। और ये इवेंट आपका मुंबई में it will be held at the Mazagon Dock Ship Builder Limited, जहाँ पर इसको वो जहाँ पर ये आपका लॉन्च किया जाएगा। और ये सातवां आपका ये एक फ्रिगेट है जिसका इस्तेमाल, जिसको लॉन्च यहाँ पर किया जा रहा है। आइए ज़रा इसकी बात कर लेते हैं। जो जैसा मैंने पहले बताया, ये नाम लिया गया है from a very important mountain peak in Orissa called as Mahendragiri, जो कि ईस्टर्न घाट्स में लोकेटेड है इन उड़ीसा। और ये सेवन शिप का नाम दिया गया है of the seventeen A frigate. Seventeen A की बात करें तो ये एक इंडियन नेवी का प्लान था ताकि वो ऐसे seventh modern stealth guided frigates बनाए, स्टेल्थ गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट्स बनाए। इसके लिए दो मैन्युफैक्चरर्स को सौंपा गया था, एक है M D L that is Mazagon Dock Ship Limited, और दूसरा है आपका Garden Reach Ship Builders Engineer Limited, जिनमें सात में से चार बनाया है, बनाए बना रही है माजागांव, और तीन रिमेनिंग आपका G G R S C Garden Reach Ship Builders बना रही है। तो ओवरऑल सात ऐसे फ्रिगेट्स आपका बन के रेडी हो चुके हैं, लॉन्च होने वाले हैं। पहला लॉन्च ऑलरेडी हुआ था 2019 में, उसका नाम नीलगिरी था, और बाकियों का नाम है हिमगिरी, उदयगिरी, दूनागिरी, तारागिरी, और छठे का नाम आपकी लेटेस्ट था इससे पहले, दैट वाज विंध्यागिरी। क्यों बनाया जा रहा है? आ, इंडिया काफ़ी समय से सबमरीन्स को, शिप्स को, फ्रिगेट्स को अलग अलग देशों से इंपोर्ट करता था, जिससे उसका काफ़ी खर्चा होता था। इंडिया ने पिछले कुछ सालों में इनफैक्ट पेंडेमिक के दौरान आत्मनिर्भरता पे फोकस किया है, तो इंडिया अपने लेवल पे, अपने बेस पर इनको बनाना चाहता है। इसके लिए यहाँ पर देखिए दो काम हुए हैं। पहला, इसका डिज़ाइन बनाया गया है, और इसका जो डिज़ाइन है उससे बनाया है द वॉरशिप डिज़ाइन ब्यूरो, जो इस डिज़ाइन को बना रहा है। लेकिन इसका मैन्युफैक्चरिंग का ज़िम्मा उसने इन कंपनीज़ को, इन पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स को दोस्तों जो है वो दिया है। तो डिज़ाइन तो बना रहा है आपका ये वॉरशिप डिज़ाइन ब्यूरो, लेकिन मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पर ये लोग जो हैं वो आपके दोस्तों कर रहे हैं। इनफैक्ट 75% जो इक्विपमेंट्स हैं, जो इसमें रॉ मटेरियल्स हैं, वो इस्तेमाल इंडिया के अंदर से ही उनको किया जा रहा है। समझ में आया? चलिए आगे बढ़ते हैं।
दोस्तों एक योजना है, उस योजना का मेन मकसद है इंडिया को दुनिया का मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना। इंडिया कम्पीट कर रहा है वियतनाम और ख़ास तौर पे चाइना और ताइवान से in terms of manufacturing hub. India से फ़िलहाल अभी वियतनाम भी आगे है और काफ़ी हद तक चाइना भी आगे है, लेकिन इंडिया अपने आप को मैन्युफैक्चरिंग बनाना चाहता है। इसके लिए कुछ साल पहले प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम को लॉन्च किया गया था, पीएलआई, जिसमें करीब 16 सेक्टर्स आते हैं और उनमें से एक सेक्टर है आपका आईटी हार्डवेयर का, जिसमें डेस्कटॉप्स, लैपटॉप्स, टैबलेट्स जो होते हैं वो आते हैं और कैसे उनको इंडिया बनाया जाए उसको लेकर फोकस होता है। आ, ये जो प्रोजेक्ट है आपका आईटी हार्डवेयर का, पीएलआई का, इसका बजट है 17,000 करोड़ का और अभी इसका सेकेंड एडिशन जो है उसको कुछ टाइम पहले लॉन्च किया गया था, जिसके लिए जो एडिशनल खर्चा है आपका दैट इज़ 2430 करोड़ का, और इसको खर्चा ताकि किया गया ताकि और कंपनीज इंडिया में आकर मैन्युफैक्चरिंग करें। अब सवाल ये बनेगा कि ये पैसा कहाँ जाएगा? अगर हमें किसी को बुलाना है कि आप आओ काम करो तो हमें पैसे देने पड़ेंगे ना। For example according to PLI basic rule, अगर कोई कंपनी है, ठीक है, जिसने अपना प्रोडक्शन इंडिया में इंक्रीज किया है, तो उसके उसके increase in revenue, increase in production के तौर पर अराउंड 5% तक का इंसेंटिव मिलेगा उसकी सेल्स का। मतलब जो भी वो सेल करेगा उसका 5% तक का इंसेंटिव सरकार उसे पे करेगा। अब ये करने की वजह से कई कंपनीज ने इंडिया में अट्रैक्शन दिखाया है इंडिया में काम करने का। इनफैक्ट इस पर्टिकुलर स्कीम के अंदर लेनोवो हुआ, डेल हुआ, एचपी हुआ, ये कंपनीज ने अपना जो इंटरेस्ट है वो दिखाया है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात एक और है कि अभी तक एप्पल ने PLI 2.0 for IT hardware में इंटरेस्ट नहीं दिखाया, लेकिन उसको छोड़ के बाकी सारी बड़ी कंपनीज ने ये आपका अप्रूवल दिखाया है। और ये जो इंसेंटिव मिलेगा 5% का इंक्रीज इन सेल्स का, वो 6 सालों तक के लिए उन्हें दोस्तों आपका प्रोवाइड किया जाएगा। अब अगर हम बात करें इस आईटी हार्डवेयर में आता क्या क्या है, तो देखिए स्क्रीन पे आप देख सकते हैं laptop, tablet, all in one PC, server या फिर स्मॉल डेस्कटॉप्स जिसे हम कहते हैं स्मॉल फॉर्म फैक्टर जिसे हम डेस्कटॉप कहते हैं, या फिर डेस्कटॉप की जो अलग अलग एक्सेसरीज होती हैं, मदरबोर्ड, चेसेस, वो सब आते हैं स्मॉल फॉर्म फैक्टर्स में, उन सबको आईटी हार्डवेयर में रखा गया है। तो उसके लिए इंक्रीज जो एक नया इन्वेस्टमेंट आया है सेकंड फेज का, वो आपका 2430 करोड़ का है। ऑलरेडी इसमें जो इन्वेस्टमेंट है वो आपका 17,000 करोड़ का ऑलरेडी हो चुका है। समझ में आया आपको? तो ये एक पीएलआई स्कीम को लेकर अपडेट यहाँ पर दोस्तों आया है। अब आते हैं स्टेट वाइज। एक बहुत ही पुराना मुद्दा है और मुद्दा है कावेरी नदी को लेकर, कावेरी नदी के पानी को लेकर, उसके सप्लाई को लेकर। अगर हम कावेरी की दोस्तों बात करते हैं तो चार एरियाज़ की बात हम करेंगे, चार तीन राज्यों की बात करेंगे और एक यूटी की बात करेंगे, जिसमें केरल है, तमिलनाडु है, कर्नाटका है और पुडुचेरी है।
इन राज्यों में पिछले काफ़ी समय से, इनफैक्ट आज़ादी से पहले जब एक मद्रास प्रेसिडेंसी हुआ करता था, एक मैसूर या मैसूरू था, उनके बीच एग्रीमेंट हुआ था। उस समय उस अग्रीमेंट से लेकर उनके उनका एक मुद्दा चल रहा है कि कितना पानी किसको दिया जाए ताकि सूखा ना पड़े और हर किसी को पानी बराबर पहुंचे। अगर आपको पता होगा तो पिछले कुछ सालों में कई ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं कर्नाटका में, बेंगलुरु के आसपास, जहां पर सूखा पड़ा है। इनफैक्ट बजट में सरकार ने करीब 5000 करोड़ प्लस का पैसा अलॉट किया था उन एरियाज़ के लिए। तो कर्नाटका की स्थिति, कुछ डिस्ट्रिक्ट की स्थिति अच्छी नहीं है। तो कावेरी वाटर को लेकर जो अथॉरिटी है, जो मैनेजमेंट अथॉरिटी है, उसमें कहा गया है कि उसने कहा था कि हम इतना पानी आपको देंगे, तो वो कर्नाटका गवर्नमेंट ने एक्सेप्ट किया है। It has accepted directive और वो रिलीज़ करेगा 5000 क्यूसेक्स टू तमिलनाडु, इतना पानी वो कावेरी का रिलीज़ करेगा। आ, इसकी बात चलो, हाँ ये पहला बात है। दूसरी बात करें, इसकी हम आगे बात करेंगे। कोलकाता मेट्रो जो है वो एक यूनिक मेट्रो बनने जा रहा है। It will be in line with metros like the London metro, Moscow, Berlin, Munich, Istanbul metro. इसलिए क्योंकि जो थर्ड व्हील होता है, अच्छा आप समझना ध्यान से, जो थर्ड व्हील होता है, और ज़रा मैं आपको दिखा दूँ वो, देखिए तीन तरह के आपके, देखिए दो यहाँ दिया हुआ है, एक है आपका नॉर्मल ट्रैक और एक है आपका थर्ड रेल का ट्रैक, ठीक है। आप जरा देखिएगा ध्यान से, ये आपका थर्ड रेल का ट्रैक है और ये आपका नॉर्मल ट्रैक है। अगर आपने अंतर देखा होगा तो जो धातु यूज़ हुआ है, जो सब्सटेंस यूज़ हुआ है, इसमें इसमें अंतर है। जैसे कि अगर मैं कोलकाता मेट्रो की बात करूं तो इसका सब्सटेंस अलग है और इसका सब्सटेंस स्टील का है। लेकिन जब हम बात करें लंदन मेट्रो का या इस्तांबुल मेट्रो का, तो वहाँ पर जो थर्ड रेल है उसमें एल्युमिनियम लगता है। अब थर्ड रेल बेसिकली होता क्या है? थर्ड रेल वो रेल होता है जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करता है टू द मूविंग ट्रेन। अगर आपको याद होगा तो जो ट्रेन्स होती हैं, जो तेज़ चलती हैं, उन्हें उन्हें ट्रैक्स के ज़रिए बिजली प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। और aluminium is a better source than steel in terms of the conductivity. तो अब कोलकाता मेट्रो में भी स्टील की जगह एल्युमिनियम का इस्तेमाल किया जाएगा थर्ड व्हील पर, थर्ड रेल पर, ताकि उसका इस्तेमाल करके बेटर एफिशिएंसी मिल सके कोलकाता मेट्रो की मेट्रो ट्रैक्स, मेट्रो ट्रेन्स को। और इसीलिए कोलकाता एक यूनिक डिस्टिंक्शन कोलकाता को दोस्तों आपका मिला है। कोलकाता के बारे में बात करें, मेट्रो के बारे में बात करें तो 1984 वो साल है, एक साल पहले वर्ल्ड कप जीते थे, एक साल बाद मेट्रो आपका बना था और तब से लेकर अब तक मेट्रो वहाँ की चल रही है। इनफैक्ट इंडिया की सबसे पुरानी मेट्रो है। इनफैक्ट इंडिया का जो पहला अंडर वाटर मेट्रो होगा वो मेट्रो भी आपका कोलकाता मेट्रो बनने वाला है। इनफैक्ट इस साल दिसंबर तक वो बनकर आपका रेडी हो जाएगा। फिर तीसरी खबर है भदरवा राजमा और रंबन सुलाई हनी, ये जम्मू कश्मीर के प्रोडक्ट्स हैं, फूड आइटम्स हैं, इन्हें दोस्तों जीआई टैग दिया गया। इसकी बात भी आगे करेंगे। चलिए पहले बात करते हैं कावेरी की। तो कावेरी मुद्दा जो है उसको लेकर कर्नाटका ने एक्सेप्ट किया है कि वो 5000 क्यूसेक्स ऑफ वाटर प्रोवाइड करेगा तमिलनाडु को।
जो कावेरी वाटर मैनेजमेंट अथॉरिटी है अगस्त 29 को उसने डायरेक्ट किया था कर्नाटका को कि इतना पानी आप प्रोवाइड करें, जिसे हम कहते हैं क्यूबिक फीट पर सेकेंड और क्यूसेक, इतना पानी प्रोवाइड करें, जिसको कर्नाटका ने आपका एक्सेप्ट कर लिया है और ये आने वाले 15 डेज तक सितंबर 12 तक इतना पानी वो प्रोवाइड करेगा। अब ये मुद्दा पूरा बेसिकली है क्या, देखिए सबसे पहले जाइए कावेरी। कावेरी को आप K A V E R I बोलो या C A U V R Y बोलो, आपकी मर्जी है। कावेरी को तमिल में कहा जाता है पोन्नी, ठीक है, ठीक है। और सदर्न इंडिया की ये बहुत ही रिलीजियस रिवर है, जैसे कि नॉर्दर्न इंडिया में गंगा है वैसे वहाँ पर कावेरी है। ब्रह्मगिरी हिल कर्नाटका में आपका वेस्टर्न घाट्स में शुरू होती है ये, और तमिलनाडु होते हुए केरल होते हुए ये आपका जो ड्रेनेज सिस्टम है जहाँ पर ये मिलती है वो मिलती है आपकी at the Bay of Bengal through Puducherry, Point Puducherry, वहाँ पर ये जाकर इसका ड्रेनेज सिस्टम वहाँ पर बनता है। डिस्प्यूट जो है वो चार एरियाज़ में है, तीन स्टेट एक यूटी, जिसमें तीन स्टेट आपके तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका हैं, एक पुडुचेरी है। और मुद्दा शुरू हुआ एक तो 1892 अग्रीमेंट से और दूसरा उसके बाद सेकंड एग्रीमेंट आया 924 में। दोनों अग्रीमेंट्स आपके किए गए बिटवीन द मद्रास प्रेसिडेंसी, जिसमें एक बहुत बड़ा हिस्सा तमिलनाडु का कर्नाटका आता था, तमिलनाडु का और पुडुचेरी का आता था, और एक हिस्सा आपका मैसूर का है जिसमें कर्नाटका का हिस्सा काफ़ी ज़्यादा आता था। तो उस अग्रीमेंट को लेकर इशू हुआ था कि वहाँ पर दोनों ही पक्षों ने कहा कि उन्हें इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन वाटर का नहीं मिला कावेरी का, उसको लेकर मुद्दा आपका चलता रहा। इस मुद्दे में अगर हम स्पेसिफिकली बात करें तमिलनाडु कर्नाटका का, तो इनका मुद्दा शुरू होता है 74 में, और ये मुद्दे को लेकर बड़ा कदम आता है करीब छः करीब सोलह साल बाद 1990 में, जब एक कावेरी वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल बनता है, जो finally after a gap of 17 years 2007 में वो एक ऑर्डर पेश करती है और एलोकेट करती है किस स्टेट को कितना पानी आपका मिलेगा। तो करंट की बात करें तो 2000, तो जो करंट बात करें तो तमिलनाडु को मिलता है 404.25 टीएमसी, कर्नाटका को 284.75 टीएमसी, केरल को 30 टीएमसी और पुडुचेरी को दोस्तों यहाँ मिलता है आपका 7 टीएमसी वाटर। ये एक जो एलोकेशन है वो कावेरी मैनेजमेंट अथॉरिटी जो है उसने ये एलोकेशन दिया है और अब इसको एक्सेप्ट किया है कि एडिशनल 5000 क्यूसेक का वाटर कर्नाटका तमिलनाडु को आपका प्रोवाइड करेगा। फिर आते हैं जीआई टैग्स पे। दो लोकल स्पेशलिटीज़ हैं जम्मू कश्मीर में, एक है भदरवा राजमा और एक है आपका सुलाई हनी। ये दो हनी जो हैं जो कि पाए जाते हैं आपके डोडा, डोडा में आपका भदरवा राजमा और रंबनी डिस्ट्रिक्ट में, रंबन डिस्ट्रिक्ट में सुलाई हनी, इनको दोस्तों जीआई टैग दिया गया है। इनको ऐड करने के बाद अब टोटल में एट जीआई टैग्स हो चुके हैं जम्मू कश्मीर में, और ये तो एट हो चुके हैं, दो ये हैं, छः आपके सामने ये रहे। कनी शॉल, सैफ, Kashmiri saffron, Kashmiri pashmina, Kashmiri hand hand knotted carpet, Kashmiri paper mache और कश्मीरी वॉलनट वुड कार्विंग, ये रिमेनिंग छः आपके जीआई टैग्स हैं। अगर हम कुछ महीने पहले चलें, कुछ हफ्ते पहले चलें, तो जुलाई में और जनवरी में कुछ और जीआई टैग्स दिए गए थे। उनमें राजस्थान को दिए गए थे, जिनको जिनमें दिया गया था उदयपुर कोफ्तकारी मेटल क्राफ्ट को, बीकानेरी काशिक दकारी क्राफ्ट को, जोधपुर बंदेज क्राफ्ट को। गोवा में दिया गया था मंकूर मैंगो और बेबिंका को। बेबिंका एक बहुत ही बेहतरीन केक है वहाँ का, मैंगो काफ़ी स्वादिष्ट है। उत्तर प्रदेश को दिए गए थे जीआई टैग जो कि हैं जलेसर मेटल क्राफ्ट को। इनफैक्ट उत्तर प्रदेश इंडिया का सेकंड नंबर का स्टेट है जहां पर मैक्सिमम जीआई टैग्स हैं जो 53 है, लेकिन नंबर वन पे आपका तमिलनाडु है जिसके पास आपके 58 है, जिसमें रिसेंट में ऐड किए गए हैं जदेरी नमकट्टी, चेदीबुट्टा सारी और माटी बनाना, इनको दोस्तों जो है वो ऐड किया गया था in the Tamil Nadu GI tags. तो जम्मू कश्मीर को दो नए जीआई टैग आपके दिए गए हैं। अब आते हैं एमओयूज़ पर, जो लोग नए आए हैं, पहली बार आए हैं। एमओयू का फुल फॉर्म है आपका मेमोरेंडम ऑफ अंडरटेकिंग, ये ये एमओयू का फुल फॉर्म है। रिटन एग्रीमेंट होता है बिटवीन पार्टीज, बिटवीन गवर्नमेंट्स। तो जीएसएल ने, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने और कीनिया शिपयार्ड लिमिटेड ने अग्रीमेंट किया है शिप बिल्डिंग को लेकर। दूसरा, आर्मी ने 130 टीथर्ड ड्रोन्स और 19 टैंक ड्राइविंग सिमुलेटर्स का इस्तेमाल करने की को परचेज करने की बात की है और इन्हें इमरजेंसी में अप्रूवल दिया गया है ताकि बिना किसी कंपटीशन के, बिना किसी बिडिंग के इन सारी चीज़ों को आर्मी को ये चीज़ें वो परचेज कर सके। टिथर ड्रोन्स की हम बात आगे करेंगे, लेकिन अगर मैं बेसिक बताऊं आपको तो टिथर ड्रोन में जो ड्रोन होगा वो एक ग्राउंड पर एक केबल से कनेक्टेड होगा और एक केबल जो है, ये जो आपका यहाँ पर एक चीज़ है, डिवाइस जो है, वो केबल के ज़रिए इस ड्रोन को मैनेज करने की कोशिश करेगी। सिमिलरली सिमुलेटर्स की बात करें तो ये सिमुलेटर्स हैं जो कि टैंक को नेविगेट करने में और उसको ऑपरेशनलाइज करने में काफ़ी बड़ा रोल प्ले करेंगे। फिर दोस्तों एक एमओयू साइन हुआ है आपका ministry of social justice empowerment का, श्री वीरेंद्र कुमार की अध्यक्षता में, जो इस समय मिनिस्टर फॉर जस्टिस के, उनके साथ और नेशनल सफाई कर्मचारी फाइनेंस एंड डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के साथ। ये एग्रीमेंट का मेन मकसद है कि जो हमारे मैनुअल स्कैवेंजर्स हैं, जो मैन होल्स में घुसते हैं, कचरा साफ करते हैं, जिसमें से कई मैन मैनुअल स्कैवेंजर्स की कई हमारे ऐसे वीर लोगों के, मैं वीर ही कहूँगा इनको, उनको बीमारियाँ हो जाती हैं, वो मर जाते हैं, उनके एक्सीडेंट हो जाते हैं, तो उनकी सुरक्षा को देख को देखने के लिए ये एग्रीमेंट इन दो ऑर्गेनाइजेशंस ने, मिनिस्ट्री ऑर्गेनाइजेशन ने अभी हाल ही में आपका किया। तो चलिए चलते हैं पहले, सबसे पहले फर्स्ट हेडलाइन पर। तो एक एमओयू साइन किया गया है गोवा शिपयार्ड लिमिटेड का with Kenya with Kenya shipyard limited, और दोनों मिलकर स्ट्रेंथन करेंगे अपने मैरीटाइम रिश्ते। अग्रीमेंट के अंदर दोनों ही देश आपस के जो शिप्स हैं उनको बिल्ड करेंगे, कैपेसिटी बिल्डिंग करेंगे और शिप डिज़ाइन में हेल्प करेंगे और उसके कंस्ट्रक्शन में भी दोस्तों आगे चलकर वो हेल्प करने वाले हैं।
फिर दोस्तों आर्मी ने 130 टेथर ड्रोन्स को परचेज करने की बात कही है और 19 टैंक ड्रिवन सिमुलेटर्स को परचेज करने की बात की है। और ये अग्रीमेंट दोस्तों किया गया है on an emergency procurement basis. EP जिसका फुल फॉर्म है इमरजेंसी प्रोक्योरमेंट, एक तरीका होता है जिसमें अगर किसी अर्जेंट नीड होती है किसी आ, किसी चीज़ को परचेज करने की, तो without an auction process, without a competitive process उसको हम परचेज कर सकते हैं। तो उसके तहत इनको परचेज करने की बात यहाँ पर की है। अब अगर हम बात करें टेथर ड्रोन की दोस्तों, तो बेसिकली एक अनमैन्ड एरियल डिवाइस होता है जो एक केबल के ज़रिए एक ग्राउंड पर एक डिवाइस से कनेक्टेड होता है। इसमें एक बेस स्टेशन होता है जो कि ग्राउंड पे आपका होता है और वही इस पर्टिकुलर ड्रोन को जो है वो कनेक्ट करके उसको नेविगेट कराता है। बेसिकली इस ड्रोन का इस्तेमाल होता है डेटा कैप्चर करने में, टेलीमेट्री में, टेक्निकल ह्यूमन एरर्स को, क्रैश को रोकने में, उन सब चीज़ों में इस टीथर ड्रोन का इस्तेमाल आपका किया जाता है। इसके अलावा दूसरा आपका है टैंक ड्राइविंग सिमुलेटर्स। ये वर्चुअली ट्रेन करते हैं ड्राइवर्स ऑफ टैंक को और इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल्स को, ताकि वो एक सिमुलेटेड एनवायरनमेंट में अपनी प्रैक्टिस, अपना जो उनका वॉरफेयर है उसकी प्रैक्टिस वो दोस्तों कर सकें। बजट जो है इन दोनों चीज़ों का, 19 ड्रोन्स का और सॉरी 130 ड्रोन्स का, टीथर ड्रोन्स का और 19 सिमुलेटर्स का, वो बजट है आपका टू फिफ्टी का। इतना पैसा खर्च किया जाएगा for purchasing the drones and the tank driving simulators. फिर दोस्तों बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेज की, तो आज के दिन ऑब्जर्व किया जा रहा है मलेशिया का नेशनल डे। अगर मैं आपको तारीख की बात बताऊं तो thirty first August nineteen fifty seven को मलेशिया आपका आज़ाद हुआ था और इसीलिए इस दिन को हम मलेशिया का फाउंडेशन डे कहते हैं। मलेशिया की दोस्तों बात करें तो कुआलालंपुर जो है, जो बहुत ही खूबसूरत शहर है, कैपिटल है यहाँ का, और यहाँ की करेंसी जो है आपकी that is ringgit. Ringgit is the currency of Malaysia. तो मलेशिया जो है उसका फाउंडेशन डे आज के दिन हम जो है वो ऑब्जर्व कर रहे हैं। इसके अलावा एक बार रिवाइज कर लेते हैं, वन सेकेंड, हाँ, इसके अलावा जरा रिवाइज कर लेते हैं तो एक है आपका हरी मर्देका जो वहाँ का नेशनल डे है, फर्स्ट थर्टी फर्स्ट अगस्त को होता है। आ, कल के दिन मैंने डिस्कस किया था आपसे ये दो डेज, उनको भी एक बार आप देख लीजिएगा। फिर आते हैं दोस्तों स्टेट न्यूज़ पे, बात करते हैं फिर से हम कर्नाटका की, सॉरी स्टेट न्यूज़ पे, और साथ ही साथ ये न्यूज़ जो है कर्नाटका की तो है, साथ ही साथ ये गवर्नमेंट स्कीम की न्यूज़ भी है, बिकॉज एक स्टेट स्पॉन्सर्ड गवर्नमेंट स्कीम है जिसका नाम है गृह लक्ष्मी, जिस योजना की बात हम आपके सामने यहाँ पर करेंगे। कर्नाटका में जब चुनाव हुए थे तो ऐसे पांच ऐसे पांच प्रॉमिस किए थे कर्नाटका गवर्नमेंट ने, कर्नाटका के कांग्रेस पार्टी ने सॉरी, और वो पांच प्रॉमिस में एक प्रॉमिस आपका है दोस्तों गृह लक्ष्मी।
इस पर्टिकुलर प्रॉमिस में, इस पर्टिकुलर स्कीम में पर मंथ दो हज़ार रुपये का सपोर्ट दिया जाएगा to the eligible women beneficiaries को, उनके परिवार को, और ये पर मंथ का सपोर्ट को दिया जाएगा। इस स्कीम में करीब 1.1 करोड़ विमेन बेनिफिशरीज होंगी जिनको ये पैसा जो है वो आपका प्रोवाइड किया जाएगा। इनफैक्ट अगर मैं एग्जैक्ट बात करूँ 11 मिलियन या फिर 1.1 करोड़, इतनी महिलाओं को ये दो हज़ार रुपये पर मंथ जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा। ये उन पांच प्रॉमिस में से एक प्रॉमिस है। इनमें आपका पहला प्रॉमिस था, पहला प्रॉमिस था आपका गृह ज्योति, जिसमें 200 यूनिट फ्री बिजली मिलती। फिर है युवा निधि, जहां पर तीन हज़ार रुपये मिलता ग्रेजुएट्स को पर मंथ और पंद्रह सौ मिलता फॉर डिप्लोमा होल्डर्स। फिर उचिता प्रयाणा है जो कि सबसे पहले शुरू हुआ था, फ्री बस सर्विस था फॉर वुमेन अक्रॉस कर्नाटका। अन्न भाग्य था, वो भी आपको शुरू हो चुका है, जो कि आपका 10 K G rice per person per month आपका फ्री था। और फिर ये जो अभी आपका योजना है गृह लक्ष्मी, जिसमें दो हज़ार रुपये per month for women beneficiaries को यहाँ पर आपका दोस्तों दिया जाएगा। तो वो योजना को लॉन्च किया है। इस मौके पर राहुल गांधी मौजूद थे, जो मल्लिकार्जुन खड़गे हैं कांग्रेस के प्रेसिडेंट, वो भी मौजूद थे, और वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर कर्नाटका के वो भी इस मौके पर आपके मौजूद थे। रॉबर्टो मैनसिनी ये बने हैं सऊदी अरेबियन जो फुटबॉल टीम है उसके नए कोच, और गवर्नमेंट ने ऐलान किया है कि हज़ार खेलो इंडिया सेंटर्स को वो विद इन द ईयर इंडिया में सेटअप करने की प्लानिंग करेगा। uh, फिर इन्फोसिस ने अपॉइंट किया है, इन्फोसिस ने अनाउंस किया है कि women's champion player Iga Swiatek of Poland and from Spain Rafael Nadal, वो उनके ब्रांड एम्बेसडर्स के तौर पे काम करेंगे, वो उनके ब्रांड एम्बेसडर्स के तौर पे आने वाले साल में वर्क करेंगे। फिर अपॉइंटमेंट की बात करें तो भारत में एक फाइनेंस इंडस्ट्री डेवलपमेंट काउंसिल है, एफ आई डी सी, उसके नए चेयरमैन बने हैं श्री उमेश रेवनकर, जो एफ I D C के चेयरमैन के तौर पे अब आने वाले समय में आपके काम करेंगे। फिर बात करते हैं इंपॉर्टेंट संस्था की, तो ए डी बी की बात करेंगे। मैंने कल बताया था आपको कि एक क्लाइमेट क्लाइमेट चेंज हब बनाया है इंडिया ने, दिल्ली में बनाया है, वो पहला सेंटर है आपका। उसी तर्ज पर अब ए डी बी ने कोलैबोरेट किया है एक renewable energy company fourth partner के साथ, उनके साथ मिलकर तिरुनेलवेली में एक एक रिन्यूएबल एनर्जी का प्लांट बनाया जाएगा, जिसका कैपेसिटी रहेगा आपका 25 मेगावाट के आसपास, और वो आपका तमिलनाडु में इस पर्टिकुलर एरिया में उस प्लांट को जो है आपका वो सेटअप किया जाएगा। अगर ए डी बी की बात करें, हेडक्वार्टर्स आपके मांदलुयोंग फिलीपींस में है, नाइन दिसंबर सिक्सटी सिक्सटी सिक्स में फाउंड हुआ, सिक्सटी एट कंट्रीज मेंबर्स हैं, और मसात्सुगु असकावा जो हैं वो इसके इस समय प्रेसिडेंट के तौर पे काम करते हैं।
वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने डिस्कस किया था दोस्तों कि ताइवान का हिस्सा भी चाइना ने अपने मैप में दिया है और इसमें जो बोन ऑफ कंटेंशन है ताइवान और चाइना के बीच वो ताइवान स्ट्रेट भी है जो डिवाइड करता है ताइवान को विथ चाइना। स्ट्रेट को हम फॉर्मोसा स्ट्रेट भी कहते हैं। Formosa is the is the ancient name of Taiwan. In fact Formosa से मेरे को याद आया Formosa bond. Formosa bond are foreign are domestic currency domestic currency denominated bonds of Taiwan. जैसे कि इंडिया में आपका मसाला बॉन्ड है जो कि रूपी बेस पर आपका आपका उसका परचेज होता है कि उसमें आप इन्वेस्ट करिए, लेकिन जब आप उसका रिडेम्पशन लेंगे, जब आप चीज़ें जब आप उसको सेल करेंगे या जब वो मेच्योर होगा तो आपको रूपी में पैसा मिलेगा। वैसे ही फॉर्मोसा बॉन्ड ताइवान की करेंसी में आपको पैसा प्रोवाइड करेगी। तो वहाँ से फॉर्मोसा मुझे याद आया, तो फॉर्मोसा स्ट्रेट इसका नाम है। ये एक ऐसा लेंथ है जिसका लेंथ जो है वो 180 किलोमीटर्स का है। जो सबसे क्लोज आता है इन दोनों के बीच वो करीब 110 किलोमीटर का का डिफरेंस है। मेनलैंड चाइना जो कि ये रहा और आपका ताइवान जो कि ये रहा उसके बीच। आ, साथ ही साथ आ, इसकी जो बीच की लाइन है जो कि एक एक तरह से एक इनफॉर्मल बॉर्डर है, वो लाइन का नाम रखा गया है आपका मीडियन लाइन, जो कि डिवाइड करती है ताइवान को विथ मेनलैंड चाइना से। तो ये भी आपका अभी स्टैटिक जीके में अभी आपका दोस्तों न्यूज़ में था। बाकी आते हैं होमवर्क पे। आ, कौन सा कंट्री होस्ट कर रहा है एशियन गेम्स 2023? आ, किस कंट्री ने होस्ट किया है या होस्ट करेगा सी कैट 2023 डिफेंस एक्सरसाइज? क्या नाम है नए स्कीम का जो कि ऑगमेंट करेगा सिटी बस ऑपरेशंस को by ten thousand e buses on triple P model? और ट्रिपल पी का फुल फॉर्म है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। कौन सा देश है जो होस्ट करेगा international conference on preserving information integrity and public trust in elections? कौन वो पहले भारतीय हैं जो, जो विश्वनाथ आनंद के बाद जो पहुंचे थे फाइनल्स में और चेस वर्ल्ड कप सिंस 2002? तो इनके जवाब आपको देने हैं। बाकी इसका पीडीएफ आपको मिलेगा हमारे Whatsapp ग्रुप पे, ये उसका क्यूआर कोड है, इसको आप स्कैन कर सकते हैं गूगल लेंस से या फिर अपने फ़ोन कैमरा से। बा, बाकी पीडीएफ आपको यहाँ पर भी मिलेगा explained by kush pandey में। और साथ ही साथ आप मेरे साथ सोशल मीडिया पर जुड़ सकते हैं through my Instagram ID that is eternal optimist one one. So thank you so much everyone for coming. I will meet you again now tomorrow at six A M again इसी वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सबका शुक्रिया। बाकी कल आपको uh, आदित्य एल वन पे और दो से तीन दिनों में आपको जी ट्वेंटी पे भी वीडियो मिल जाएगा। जो लोग तैयारी कर रहे हैं R R B P O mains की, आर आर बी क्लर्क की या फिर SSC की भी, तो उनके लिए भी खुशखबरी है। थर्ड सेकेंड सितंबर, थर्ड सितंबर को आपको सिक्स मंथ्स का एक सिंगल वीडियो मिलेगा जिसमें हम आपको करीब 300 से 600 क्वेश्चंस कराएंगे। पार्ट वन में 300 क्वेश्चन, पार्ट टू 300 क्वेश्चन, ओवरऑल सिक्स छः सौ क्वेश्चन आपको कराएंगे उन दो वीडियोस के अंदर। तो इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। Thank you so much everyone for coming. Bye bye guys, take care and मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए पीस आउट।